हेलो फ्रेंड, मेरे यूट्यूब चैनल में आप सभी का फिर से स्वागत है। आज हम लोग पूरा सिंपल तरीके से मटर पुलाव बनाने के लिए जा रहे हैं। ये बहुत ही झटपट बन के तैयार हो जाती है। फ्रेंड्स, आप इसको एक बार ज़रूर ट्राई करना। पसंद आए तो कमेंट करके ज़रूर बताना। लाइक, शेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को क्लिक करने के लिए मत भूलना। अब हम इसमें क्या-क्या सामग्री चाहिए वो देख लेते हैं। मटर पुलाव बनाने के लिए हमको सामग्री चाहिए। मैंने यहाँ इस मेजरमेंट के ग्लास से डेढ़ ग्लास चावल ले ली हूँ। एक कटोरी मटर है और एक मीडियम साइज के फाइन चॉप किया हुआ ओनियन, थोड़ी सी सिनेमन स्टिक, एक बड़ी इलायची, एक छोटी इलायची, बस दो टुकड़ा कर ली हूँ, और छोटे छोटे दो तेज़पत्ता या फिर बे लीव्स आप बोल सकते हो। और हमको इस ग्लास में मैंने डेढ़ ग्लास चावल ली हूँ तो हमको तीन ग्लास पानी चाहिए, यानी हमको जितना चावल ले, ले लेंगे उसका हम डबल क्वांटिटी में पानी ऐड करना है। और स्वाद अनुसार नमक, तलने के लिए तेल। यहाँ दो बड़े चम्मच तेल डाल ली हूँ। अब हम इसमें खड़े मसाले ऐड कर देंगे। खड़े मसाले हम पहले ऐड कर लेने से इसका खुशबू बहुत ही अच्छा आता है, फ्लेवर चावल में बहुत ही अच्छा आता है। हम इसको हल्का सा गोल्डन फ्राई कर लेंगे। हमारा खड़ी मसाले गोल्डन फ्राई हो चुकी है। अब मैं इसमें ऑनियन ऐड कर लूँगी। ऑनियन को हल्का सा एक मिनट के लिए पकने के बाद फिर हम इसमें मटर ऐड कर लेंगे। हमारा ऑनियन हल्का सा पक चुका है। अब मैं इसमें मटर ऐड कर लूँगी, क्योंकि मटर को पकाने टाइम में हमारा ऑनियन भी गोल्डन फ्राई हो जाएगा। हमको मटर ऐड करने के बाद थोड़े से दूर हो जाना है, क्योंकि मटर थोड़ा फटने के लिए लगती है। अब हमको एक मिनट के लिए मटर पका लेना है। हमारा मटर अब फूल के बड़े हो चुके हैं। अब हम इसमें पानी ऐड कर लेंगे। इसका मतलब फूल के बड़े हो चुके हैं, मतलब हमारा मटर अच्छे से तेल में फ्राई हो चुका है। अब हम इसमें पानी ऐड कर लेंगे।
हम पानी में स्वाद अनुसार नमक भी ऐड करके इसमें एक अच्छे से उबाल आने के लिए छोड़ देंगे। पानी में अच्छे से उबाल आ चुकी है। मैंने चावल से, चावल को दो से तीन पानी में धो ली थी, अच्छे से वॉश कर ली हूँ। अब हम इसमें ऐड कर लेंगे। ऐड करके हम अच्छे से एक बार चम्मच से इसको चला लेंगे। फिर हम इसमें और एक बार उबाल आने के लिए छोड़ देंगे। उबाल आने के बाद फिर हम कुकर का लीड लगाएँगे। इसमें अच्छे से एक उबाल आ चुकी है। अब हम यहीं पे इसका नमक टेस्ट कर लेंगे। अगर कम हो तो अभी हम इसमें ऐड कर लेंगे। मैं इसको टेस्ट कर ली हूँ, नमक सही है। अब हम कुकर का लीड लगाएँगे। लगाने के बाद इसको एक सीटी आने के लिए छोड़ देंगे। एक सीटी हो चुकी है। अब हम गैस का फ्लेम कर, बंद कर लेते हैं और इसका प्रेशर रिलीज़ होने के बाद हम इसका ढक्कन हटाएँगे। हमारे कुकर का गैस रिलीज़ हो चुका है। अब हम इसको, इसका लीड खोल लेते हैं। हम इसका लीड हटा लिए हैं। अब देखिए हमारा मटर पुलाव बनके तैयार हो चुकी है। अब हम इसको डिश आउट कर लेते हैं। अब आपका मटर पुलाव बनके तैयार हो चुकी है।